तो नए साल की शुरुआत के साथ ही Bitcoin ने अपना न्यू हाई बनाया $45,000 तक एंड इस साल मल्टीपल मेजर इवेंट्स होने वाले हैं एंड इन इवेंट्स को देखते हुए सभी लोग सुपर बुलिश हैं एंड कई लोगों ने तो अपनी अपनी प्राइस प्रिडिक्शन भी यहाँ पर शेयर किया है। अब मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि BTC at least $1,50,000 जा सकता है, बट मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, क्या रीज़न है उसके पीछे, वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड अगर आप ऐसे ही वीडियो फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सो बिना टाइम वेस्ट किए बात करते हैं one of the bullish event के बारे में जो कि 2024 के अंदर होने वाला है, वो है bitcoin halving, जो कि हर चार साल में आता है। एंड इस इवेंट के बाद देखा गया है कि Bitcoin अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करता है एंड अपना new all time high create करता है। तो अगर हम हिस्ट्री में जाकर के यहाँ पर प्राइस देखते हैं, 2012 की halving में Bitcoin था करीब बारह डॉलर पर एंड उसके बाद यानी halving के बाद it was trading above $1200, means straight 100x। Now next halving हुई यहाँ पर 2016 में, जहां पर बीटीसी ट्रेड कर रहा था $650 पर एंड halving के बाद it was trading at $19,000। And last halving 2020 के अंदर हुई, जहां पर Bitcoin का प्राइस था करीबन $9,000 एंड halving के बाद ये रीच किया $67,000। सो अगर हम यहाँ पर देखें 2012 से 2016 की halving के बीच Bitcoin ने $1200 से $19,000 तक का पंप लिया, that is around 16x। Next यानी कि 2016 से 2020 की halving के टॉप को कंपेयर करें तो it went from $19,000 to $70,000 approx, that is around 3.6x। इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं 2024 की halving के बाद हम इजीली यहाँ पर एटलीस्ट 2x यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग जो प्राइस है वो यहाँ पर बीटीसी का जा सकता है 1,40,000 से लेकर के $1,50,000 तक। तो अगर Bitcoin हिस्ट्री रिपीट करता है तो इस साल 2024 के अंदर bitcoin halving के बाद previous all time high break करके बीटीसी एटलीस्ट $1,50,000 तक रीच करना चाहिए। लेकिन इस साल 2024 के अंदर सिर्फ bitcoin halving ही एक मेजर इवेंट नहीं है, बल्कि यहाँ पर और भी बहुत सारे ऐसे इवेंट्स होने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा मेजर हैं एंड इन इवेंट्स का बहुत लंबे टाइम से यहाँ पर मार्केट में वेट हो रहा है। सो, जो नेक्स्ट सुपर बुलिश इवेंट है फॉर Bitcoin वो है ETF। Now SEC अगर bitcoin ETF को अप्रूव कर देता है 2024 के अंदर, जिसके हाई चांसेस हैं, तो Bitcoin को 45 ट्रिलियन यूएस स्टॉक मार्केट का एक्सपोजर मिलने का रास्ता क्लियर हो जाएगा। Now ETF approval के बाद Bitcoin के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, Bitcoin का प्राइस कहां जा सकता है, इसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक डिटेल वीडियो बना चुकी हूं, तो आप लोग वो वीडियो यहां पर चेकआउट कर सकते हैं। नाउ जो थर्ड यहां पर इवेंट है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है Bitcoin के लिए, वो है यहाँ पर यूएस में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट हमें Bitcoin के प्राइस के ऊपर देखने के लिए मिल सकता है। रीज़न इज़ कि Joe Biden, Donald Trump and K F Kennedy, ये सभी प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो हैं वो प्रो Bitcoin सपोर्टर हैं। तो यहाँ पर इनमें से कोई भी इलेक्शन जीतता है, Bitcoin के प्राइस के ऊपर एक पॉजिटिव इंपैक्ट जो है वो हमें देखने के लिए मिल सकता है। Now fourth and most important जो रीज़न है यहाँ पर वो है inflation rate कट डाउन। तो अगर आप लोग को याद होगा लास्ट बुल रन 2021 के अंदर जब भी यहाँ पर मार्केट क्रैश हुई है उसका one of the biggest reason यहाँ पर था inflation rate हाइक होना। तो एफओएमसी की हर एक मीटिंग के बाद इंटरेस्ट रेट जो थे वो यहाँ पर इंक्रीज होते थे, जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट जो है वो हमें मनी मार्केट के ऊपर देखने के लिए मिलता है, वो चाहे स्टॉक मार्केट हो या फिर Bitcoin हो। तो इस साल चांसेस हैं कि जो इन्फ्लेशन रेट है वो यहाँ पर कट डाउन होगा, जिसकी वजह से एक पॉजिटिव इंपैक्ट जो है वो हमें Bitcoin के ऊपर देखने के लिए मिल सकता है। सो ये कुछ मेजर इवेंट्स हैं जो कि 2024 के अंदर होने वाले हैं। अब bitcoin halving का क्या इंपैक्ट पड़ सकता है प्राइस के ऊपर, इसका आइडिया मैंने ऑलरेडी आपको दे दिया। लेकिन bitcoin halving के अलावा जो इवेंट्स हैं यहाँ पर, जैसे bitcoin ETF approval है, यूएस इलेक्शन है, इन्फ्लेशन कट ऑफ है, ये भी बहुत मेजर इवेंट्स है। तो ये बीटीसी के प्राइस को 150 के, उससे ज़्यादा 200 के या फिर उससे ज़्यादा भी यहाँ पर लेकर के जा सकते हैं। आपको क्या लगता है Bitcoin कितना रीच कर सकता है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye bye.